तो मैं दो बार टच कर रहा हूँ डिस्प्ले पे और डिस्प्ले बंद हो गया, और दो बार टच कर रहा हूँ डिस्प्ले ऑन हो गया। उसके लिए आपको आ जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी। देख सकते हैं यहाँ पे एक शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा स्मार्ट मोशन। तो स्मार्ट मोशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। तो सबसे ऊपर आपको देख सकते हैं स्क्रीन स्मार्ट ऑन ऑफ आपको दिख रहा होगा, आपको इस पर टच कर देना है। जैसे आप इस पर टच करेंगे उसके बाद आगे न्यू इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, जिसमें से दूसरे नंबर वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा डबल टैप टर्न ऑन। तो आपको इस पर क्लिक करके ऑन कर देना और उसके नीचे आपको दिख रहा होगा सबसे नीचे double tap turn on off, turn off, तो इस पर भी आपको क्लिक कर देना। उसके बाद गाइस आपको बैक चले जाना है। तो बैक जाने के बाद यहाँ पे अब देखिए दोस्तों मैं दो बार टच कर रहा हूँ डिस्प्ले पे और डिस्प्ले बंद हो गया, और दो बार टच कर रहा हूँ डिस्प्ले ऑन हो गया। तो इस सेटिंग को आप इस तरह से इनेबल कर सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं Vivo T3x 5G phone के अंदर आप किस तरह से स्क्रीन लॉक सेट कर सकते हैं, जिसमें आप pattern lock, pin lock, finger lock, ये तीनों लॉक आप कैसे लगा सकते हैं, इसी चीज़ के बारे में आज हम जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको गाइस आ जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में। मोबाइल के सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे सिक्योरिटी वाले ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। आप सिंपल दोस्तों सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, यहाँ पे आपको मिलेगा लॉक सेटिंग। तो यहाँ देखते हैं स्क्रीन लॉक वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं मैं पहले से स्क्रीन लॉक पे पैटर्न लॉक लगा के रखा हूँ, तो मैं इसको खोल लेता हूँ। उसके बाद आपको बताता हूँ कि आप कैसे इस पर लॉक लगाएंगे। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पे खोल लिया हूँ। अभी यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है। एक तो नॉर्मल है, उस पर कुछ लॉक नहीं लगेगा, दूसरा है यहाँ पे, यहाँ पे तीसरा, चौथा। तो यहाँ पे जो भी आप लगाना चाहते हैं पिन लॉक, पैटर्न लॉक या फिंगर लॉक, वो यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो मैं अभी यहाँ पे सेट करने वाला हूँ पैटर्न लॉक, क्योंकि पिन लॉक नहीं सेट करूँगा। तो मैं यहाँ पे पैटर्न लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे जो भी आपको पैटर्न लगाना है एक बार कीजिए, फिर उसके बाद दोबारा उसको पैटर्न लॉक को कीजिए। अब गाइस आपको बैक चले जाना है। अब यहाँ पे आपका पैटर्न लॉक लग गया है। तो इस तरह से बहुत आसानी से आप पैटर्न लॉक लगा सकते हैं। फिंगर लॉक भी वहीं से भी लगता है और पिन लॉक भी वहीं से लगता है। हम थोड़ा सा भी डिस्प्ले पे टच नहीं करते हैं, उसके तुरंत बाद ही डिस्प्ले बंद हो जाता है। तो हम चाहते हैं कि थोड़ा कुछ समय ज़्यादा समय तक डिस्प्ले ऑन रहे। तो चलिए दोस्तों इसी सेटिंग को आज हम करने वाले हैं। उसके लिए आपको आ जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में।
मोबाइल के सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, आपको इस पर सिंपल दोस्तों क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिल रहा है, स्क्रीन लाइट का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। आप इस स्क्रीन लाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह सेकेंड, तीस सेकेंड, एक मिनट, दो मिनट ऐसे करके ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप चाहते हैं पंद्रह सेकंड में डिस्प्ले बंद हो जाए तो पंद्रह सेकंड में बंद हो जाता है, लेकिन यहाँ पर मैं चाहता हूँ एक मिनट तक मेरा डिस्प्ले ऑन हो, जब मैं उसे बंद करना चाहूँ तभी हो, तो मैं एक मिनट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद गाइस अब मैं बैक चले जाता हूँ। अब बैक जाने के बाद अब हमारा डिस्प्ले है, हम कोई भी काम करेंगे तो जब तक एक मिनट नहीं होगा डिस्प्ले बंद नहीं होगा, और एक मिनट के अंदर मैं चाहूँ तो डिस्प्ले बंद कर सकता हूँ।
बैक बटन को किस तरह से राइट में करें, जैसा कि देख सकते हैं अभी हमारे फ़ोन में लेफ़्ट में है बैक बटन और हम इसको चाहते हैं कि राइट में करना। तो राइट में करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसी चीज़ के बारे में आज हम जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको आ जाना अपने मोबाइल के सेटिंग में। तो सेटिंग में आने के बाद आपको गाइस स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल रहा होगा सिस्टम, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे सबसे ऊपर देख सकते हैं एक सिस्टम का ऑप्शन और लिखा हुआ है, आपको सिंपल दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पे। तो सबसे ऊपर वाले पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे दिखा देगा कि किस तरह से आपका लेफ्ट राइट वह है। यहाँ पे देख सकते हैं अभी हमारा जो है लेफ्ट वाले पे क्लिक है, इसको हम राइट वाले पे करने वाले हैं। तो यहाँ पे इस वाली बिंदी पे आपको कर देना है, नीचे वाले पे देख सकते हैं इस पर आप कर देंगे तो अब यहाँ पे अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा होम बटन कैसे हो गया, यहाँ पे देखिए राइट में हो गया। एक बार फिर मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे देखिए मैं जैसे ही इस पर क्लिक किया, यहाँ पे देखिए बैक बटन मेरा लेफ्ट हो गया, लेकिन मुझे राइट में करना है तो मैं यहाँ पे राइट में कर दे रहा हूँ। अभी देख सकते हैं मेरा बटन जो है राइट में हो गया। तो इस तरह से गाइस बहुत ही आसानी से आप अपने मोबाइल का लेफ्ट राइट बटन राइट में कर सकते हैं होम बटन स्क्रीन पर। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।